खवानामा के प्रयोजक हैं Mother's Pride Public School टेडवा जलॉला, लखीमपूर बाइपास, सीतापूर मिरास सिनेमाज, पहली मंजल Penguin Tower, Hardo Irood, सीतापूर The world is evolving faster than ever before. But no matter what the challenge, our children will find the solution for it. At Mother's Pride, we are preparing our students to stand tall and ask the right questions. Be innovative and claim their future for themselves. At Mother's Pride, we thrive on the endless curiosity of our students. From toddlers to teenagers, our children's holistic education gives us purpose. Their bright smiles and sunny faces. Their never-ending energy for life. Their inexhaustible capacity to grow. And their enthusiasm to keep learning from books and from life, drives us every day. When times get hard and the road ahead seems uncertain. We at Mother's Pride, renew our focus and double on our efforts. To bring the brightness of learning in the lives of our students. We nurture their potential to be, whoever who they want to be and whatever their worlds need them to be. Eco-activists Tech entrepreneurs Global citizens Fitness experts World champions Nation shapers At Mother's Pride, we are preparing tomorrow's leaders today. The smile on our child's face is all the encouragement we need to go the extra miles. Admissions open Mother's Pride Public School Where dreams come true The star of the united states Do not subscribe and seeنا Drives the Federation I will begin in my with my watching channel India Keep time also Shows Not It's really quellery You Being Thank you conoc Hol 84 कोशी परिक्रमा को लेकर एक्शन में प्रशासन फिर बात करेंगे CM योगी के प्रस्तावित दौरे को देखते वे DMSP ने नैमिस का किया निरिच्छन और खबर नामे के अंत में बात करेंगे यूपी की तेज तर्राड DSP स्रिष्ठा शाकूर से शादी के नाम पर हुई ठगी लेकिन पहले नजर सुर्ख्यों पर भाजपा नेता शियुकुमार गुपता के इंटर्वियू ने फिर बढ़ाई सियासी हल चल सीतापूर के कस्मंडा में वावायत कपजे पर चला प्रिशासन का ट्रैक्टर सीतापूर जी आएसी में भाजपा जिलाध्धस ने कहा यहां आकर बचपन याद आता है सीतापूर के यूबा सपानेता संतोस प्रजापती वने मुलायम यूथ विग्रेट के प्रदेश उपाध्धच लखिमपूर के निगासन नगर पंचाज चेर्मेन ने डिप्टी सीम के सामने रखी मांगे मांगा सहयोग लखिमपूर जिला अस्पताल में दूर्बीन से आपरेशन सुविधा सुरू आरेलडी के अंडिये की और जुकाओ से यूपी में बदला राहूल गांधी की यात्रा का रूर अखलेश यादों ने पढ़ा अल्लामा का शेर तो राजा भाईया ने पढ़ा दिया पूरा पहाडा खबरों की सुरुआत हम जनपर सीतापूर की खबरों से करेंगे भाजपा नेता और सीतापूर जिला पंचायत अध्यस प्रतनेदी स्युकुमार गुपता अकसर चर्चा में बने रहते हैं इधर कुछ समय से सीतापूर सांसत के पत पर उनकी दावेदारी चर्चा का विसय बनी हुई है अब उन्होंने इसका खुलासा भी कर दिया है आपके लोगप्रिये चैनल आइंडिया को दिये गए इंटर्विव में उन्होंने सीतापूर के ले किन बातों को जरूरी बताया और अपने सांसत बनने पर क्या-क्या करने का संकल ब्यक्तिया है इसे बिस्तार से देखने के लिए आप आइंडिया पढ़ दिये गए इंटर्विव को देख सकते हैं सीतापूर्सांसद राजे शुर्मा द्वारा गोद ली गई कस्मंडा ब्लाक की ग्राम सभा पतारा कला में इन दिनों स्वच्छता अभियान छिड़ा हुआ है इसकी वज़ए बताई जा रही कि 15 जन्वरी को केंदर की टीम यहां का दोरा कर सकती है इसकी सुखबुकाहट मिलते ही बलाक अमला मानो नींद से जाग गया है इस बारे में एडियो पंचायत ओमेंदर पाल सिंग ने बताया कि भारस सरकार से टीम आने की संभावना है लेकिन कहां आएगी इसकी कोई जानकारी नहीं है भाजपा के राजजसभा सांसद और यूपी के पूर्व डिप्टी सियम डॉक्र दिनेश सर्मा सोमार को महमुदाबाद पहुचे इस दौरान उनका मौलाना आजाद इंस्टिट में स्वागत किया गया इस मौके पर पूर्व उपमंख मंत्री तथा भाजपा नेता डॉक्र अमार रिजबी ने उन्हें एक मांग पत्र दिया इस मांग पत्र में मौलाना आजाद इंस्टीट को मौलाना आजाद रूरल इंस्टीट के लिए सीम से लेटर इंटेंट जारी कराने की मांग की है अनुपूर्णा साहित संगम की सापताहिक का विगोस्ती सीतापूर इस्थे जागे सो निवास पर आयजित की गई महफूज रहमानी की अध्यस्ता में आज़ित इस गोस्ती का संचालन रामकिसो शिवास्तो ने किया यासी निबने उमर के सयोजन में गोस्ती का शुभारम जील गांधी की वाड़ी वंदना से हुआ इस मौके पर महफूज रहमानी रामकिसो सिवास्तो डॉक्टर सतीज चंद वर्मा, केपी मिश्ता, जील गांधी, रियाजुद दिन रियाज, एपी गौतम, गीता किसो सिवास्तो, आरून कुमार आधी ने काब विपाठ किया तथा प्रगती बाज में कानहा सिवा, सौर और भव्या आधि सोता के रूप में मौजूद रहे सीतापूर में देवी मा सेवा समीत दौरा विद्यार्थियों की प्रशनोत्ती पितियोक्ता का आयोजन किया गया इस पितियोक्ता में कुशाग्र मिश्रा, आमन मिश्रा, उमा मिश्रा, रिचा मिश्रा, गौरी मिश्रा, मनस्वी मिश्रा, हिमानसु मिश्रा, आकास मौर्या और खुश्बू मिश्रा ने उतकरस प्रदर्शन किया, इन्हें समीत द्वारा प्रिस्क्रद किया गया कस्मंडा बला की ग्राम सभा 86 में सरकारी ताला पर भू माफियाओं के कबजे को भारी पुलिस बल की मौजूद्गी में हटा दिया गया यहां के राजा राम ने इसे लेकर सिधौली तहसिल में विशिकायत की थी जिसमें गाओं के ही माता प्रशाद राकेश कुमार और सुरेश कुमार पर अवायद कबजा करने तथा सरकारी भूम पर गिहू और गन्ने की फसल बोने का अरोप लगाया गया था इसका संग्यान लेते हुए सिधौली साहसिलदार बिनोत कुमार सिंग और राजस्तु पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुँचे तो भू माफिया विबात करने लगे माहौल खराब होता देख तहसिलदार ने ततकाल कमलापूर एसो क्रेशन बली सिंग को सूचित किया पिसामा बलाक के सहस्पूर में प्रधान प्रतनेदीर रविंद तिरपाथी द्वरा होमोपैतिक चिकिस्सा सिवीर आयजित किया गया सिवीर में महिला पोशन और जोडों के दर्द से संबंदित योगासन तथा उचित परामर्स दिया गया इस मौके पर बीहट गौर के चिकिस्सा अधिकारी डॉक्टर अलका सोनी और वरिष चिकिस्सा अधिकारी रतनेश कुमाने पोसक तत्वत अच्छे खान पान के बारे में सिवीर में फर्मासिस्ट अभिशेक बाचपी, अनुराग मिश्रा, अर्पित मिश्रा और प्रमोद आदी मौसूद रहे हरगाउचेत के राहे इस्ते स्री दुर्गा धाम में स्री शत्चंडी महायाग और विराट संत समागम का आयजन किया जाएगा ब्रमलीन स्वामी स्यामानन सरस्ती फलाहारी बाबा की पूर्तिती में आयजित यह कारिक्टरम 47 यग उच्सों होगा सीरी पहाडी बाबा के दिशा निर्देशन में यह आयजन 14 फरवरी को धजारोहण के साथ शुरू होगा और 24 फरवरी को कन्या भोज और बंडारे के साथ इसका समापन होगा अखिलबारतिय विद्यार्थी परशत की सीतापूर इकाई द्वारा डियम कार्याले का घेराव करते हुए दस सूत्रिय मांग पत्र सौपा गया डियम को संबोधित या ग्यापन अतरित मजिस्टे ट्राकी वर्मा ने प्राप्त किया ग्यापन में 36 वर्त आविद्यन की दीधी आगे बढ़ाये जाने सहित अन्य मांगे रखी गई है इस उसर में विभाग संगठन मंत्री अजय प्रताप शुकला विभाग सहसायोजक शिवा मुर्मा आयूश शुकला पवन्तिवारी महमुदाबाद के ग्राम बाबूपूर में यूपी आयूश सोसाइटी दोरा वार्सिक स्वास्त मेले का आयोजन किया गया इसका शुभारम सीतापूर के छेत्रिया आयूरवेद तथा यूनानी अधिकारी डॉक्टर सुलेश कुमार सचानने किया यूनानी चिकिस्सा दिवस पर आयोजन का विजयी प्रतिभागियों का पूरुशकरत किया गया प्रिजेस कुमार ने किया। इस दोरान डॉक्टर प्रग्या शाही, दीपक शिवास्तो, अंजली स्रिवास्तो, डॉक्टर रिजवाना मसूत, डॉक्टर विपिंस शाह, फर्मसिस सुलेमान खान, रामकुमार प्रधान प्रतिनिधी मुसीब एहमद और रियाज एहमद करते हुए, पुलिस पर हमला करने वालों पर राज़ द्रोह का केस चलाने की मांग की गई है। इस दोरान राम सहाय पाल, पूनमतिवारी, कविता पांडे, रमाकान तवस्थी, उत्तम कुमार, राजीव कुमार, आसिस पांडे और रतने इस प्रताफ सिंग मौजूद रह इसमें रसोई गैस सिलेंडर 450 रुपे में दिये जाने, हर पंचायत में सरकारी एस्पताल बनाने और 2024 के चिराओं में महिला आरच्छन कानून लागू किये जाने आधी की मांग रखी गई है। जिला पंचायत अध्यस शद्धा सागर, कंचन प्रभापांडे और किसान मोर्चा के प्रदेश मंत्री राम निवास यादो महजूद रहे। शद्धौरा आर इस समाज के संस्थाफक स्वामी दैानन्द सरौस्ती की जैनती मनाई गई। दोस्वी जैन्ती के इस मौके पर स्वामी दैयानन्द के चित्र पर पुष्प अर्पित कर उनके कृतित्त और बेक्तित्त को याद किया गया। इसके बाद दिनेश अंबेटकर गांधी उर्फ दिनेश जैस्वाल के नित्यत्त में नगर भ्रमणकर लोगों को महरसी से संबंदित पैत्रक और गुलाव फूल के साथ मिस्ठान विस्तरित की है इस दोरान राम लखन गौतम, रमेश चन निशाद, अंकित कुमार, काजिम अली, अमित राठोर, शिवनात मिशा, राकेश कुमार, रंजीत नैतिक, अंकुर, उमेश और सर्वेस पांडे मौजूद रहे लाहरपूर तैसील से पोंग लीपूर, निमासियों ने सीम और डीपी आरो को पत्र देकर प्रधान की लापरवाही से इंटरलॉकिंग कार, दो साल से अधूरा पड़ा होने का आरोप लगाया है इसी के साथ ग्रामिरों ने प्रधान पर दो साल से कोई काम ना कराने और स्टीट लाइट में गोल माल करने का आरोप भी लगाया है ग्रामनों ने इन आरोपों की जाच किया जाने की मांग की है शिकायत करताओं में अभिसेख सिंग, बिजय सिंग, चंदन सिंग, तुशार सिंग, प्रदीप सिंग, शुभम सिंग, सर्वेश सिंग, पवन सिंग, रिंकूश सिंग और सुधाकर सिंग के नाम शामिल है सीतापुर GIC में एक अच्छा बारा के विद्यार्थियों का विदाई समारो आयजित किया गया इस तोरान मुखे अतिती के रूप में भाजपा जिला अध्यच राजेश शुक्ला और कारिक्रम अध्यच अनुराधा पांडे सहित विशिस्ट अतिती के रूप में भाजपा के नगर अध्यच आकास बजरंगी GIC प्रधानाचार अनिल कुमार उप्रधानाचार डॉक्टर नरेंच सिंग और फूलचंद मौजूद रहे कारिक्रम को लेफ्टिनेंट खान शादाब जमीर सिचक पंकज सतेंद गुपता कारिक्रम अध्यच अनुराधा पांडे तधा प्रधानाचार और उप्रधानाचार ने संबोधित करते हुए विद्यार्थियों को शुपकामनाय दी और आगामी परिच्छा में सफलता का बहाच्पा जिलाध्यच ने कहा कि मैं यहां का पुरातन शात्रूर यहां हमेशा बच्छपन की याद दिलाता है कारिक्रम का संचालन आशीच कष्छ सेपने किया लहरपूर में तहसिलदार के तबादले की मांग कर रहें लेखपालों का धरना प्रदर्शन साथवे दिन भी चारी रहा लहरपूर तहसिल लेखपाल संक्या धश आवध यादो ने बताया कि उनका यहां अंदोलन तहसिलदार का तबादला होने तक जारी रहेगा और इस समस्या को लेकर जिला अधिकारी के सामने अपना पच रखा जाएगा औल इंडिया स्वच्छ भारत कला प्रितयोकता में सीतापूर विस्व हिंदू परसत के जिला मंत्री तिप्रेस के पुत्र सिवांस ने प्रिथा मस्थान प्रात का जिले का नाम रोशन किया है सिवान्स की उपलब्दी पर बिसु हिंदू परसत की जिला कमेटी सहित कई गड़माने लोगों ने बधाई और शुपकामनाय दी है पिसावा ब्लाक के बरगावा में दुर्गा मंदीर पर आजित राम लीला में सुदामा चरित्र का मंचन किया गया इस मौके पर कलाकारों ने श्रीक किशन सुदामा की मित्रता का सजियू मंचन का लोगों को भावुक कर दिया यूपी कॉंग्रेस अध्यच अजयराय की संस्तुती फ़ल लहरपूर छेत्र के ढखेरा निवासी सुदाकर मिश्रा को लहरपूर ब्लाक कॉंग्रेस कमेटी का अध्यच मनोनीत किया गया है इसी खिसाद नगर के कनाईया कुमार महरोतरा को एक बार फिर जिला महासचियू मनोनीत किया गया है या मनोने अनपत्रुप प्रदेश संगठन महासचियू आनिलियादों ने जारी की इन नियुक्तियों पर डॉक्टर विनो दिचित हाजी शिराज एहमत लल्लू राम शुकला विने तिरपाथी राधिश चाम चौधरी सीलू सुकला आधी ने हर्स्त व्यक्त किया है वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का आप देखते रहिए खबर नामा अब आप के शहर सीतापूर में खुल गया है मिरास सिनेमाज पीवियार जैसा मजा मिरास सिनेमाज में तीन बड़ी स्क्रीन, बेस्ट इन क्लास साउन, अराम दायक रेकलाइन सीट्स वर थ्रीडी मुवीस का भी उठाए लोट्फ रोजाना, पाच शोज, पहली मंजर, पैंग्विन टार, हरदोई रोट, सीतापूर पिसावा थाना छेतर के ससूर्दी पोरो और माथन में हुई मारपीट की घटनाओं में दस लोगों पर केस दर्ज किया गया है ससूर्दी पिर के मामले में रजनी इस ने बकाया पैसा मागने पर रामदीन और उसके पुत्र गंगे पर मारपीट का आरोप लगाया है वहीं दूसरी और माथन के मामले में बलील ने घूरा डालने के मामले में गाउं के ही यूनिस अली आशिक शॉयप और अरसत पर मारपीट का आरोप लगाया है इस मामले में दूसरे पच्छने भी बलील अनस्त अतीक और नसीम पर मारपीट का आरोप लगाया है थाना प्रबारी ओम बीर सिंग ने बताया कि केस दर्ज कर आवस्यक कारवाई की जा रही है महमुदाबाद सित्मा संक्टा देवी धाम में चल रहे धार्मी का आयोजित किया गया इसकारिक्रम में पहुचे राज्यसबाद सदस्य और यूपी के पूर्फ डिप्टी से अब डॉक्र दिनेश शर्मा ने प्रभुशी राम के जीवन और आदर्सों को लेकर विचार ब्यक्त किया बाबा रागोदास की अध्यस्ता में आयोजित इसकारिक्रम के दोरान सांसद राजेश वर्मा, MLC पवन सिंग चोहान, महमूदाबाद विधाईका आसाव मौर्या, कूर्सी विधायक, साकेन पताप वर्मा, RSS के छेत्रिये, सह कारिवाह, रामकुमार वर्मा, भाजपा ज इनेश शर्मा से खास बादचीत के साथ संक्रिटा देवी धाम से जुड़ी महत्पूर खबर को आप आइंडिया पर विस्तार से देख सकते हैं सीतापूर के यूवा सपा नेता संतोस कुमार प्रजापति को समाजवादी पार्टी के मुलायम सिंख यूथ विग्रेट का प्रदेश उपाध्यश नामित किया गया है राष्टे अध्यश अकलेश यादो की अनुमती तथा प्रदेश अध्यश नरेश उत्तम पटेल की संस्तुती पर यूथ विग्रेट के प्रदेश अध्यश अनीश राज़ा ने संबंदित पत्र जारी किया संतोस प्रदापति को यह जिम्मेदारी मिलने पर सपा जिला अध्यश शत्रपाल सिंग यादो, जिला महा सच्यू, इकबाल हुसेन अंसारी, मलसी जासमीर अंसारी, पूर्व मलसी आनंद भदौरिया, विधायक अनील वर्मा, अर्षत खान, शेखर यादो, जैसिंग देकर प्रिशासन लगाता, रेक्शन में है, सो महार को इसे लेकर मिस्रिक तैसिल सभागार में महातपूर बैठक का आयजन किया गया, डियमनुष सिंग ने एसपी चकरेश मिशा की अध्यसता में आजिटिस बैठक के दोरान महांत संतोस दास खाकी, महांत नराज नरायन पांडे, महांत सिरी नारायन दास, महांत अंजनी नंदन शरन और महांत राजू दास सहित तमाम संत समाज और A.D.M. नितीज कुमार सिंग, A.S.P. डॉक्टर प्रवीन रंजन सिंग, C.M.O. डॉक्टर हरिपाल सिंग, S.D.M. मिस्रिक अजय कुमार्तिवारी तथा S.D.M. संडीला तान्या सिंग, आज सभी संबंदित विभागों के अधिकारी मौसूद रहे इस खबर में संत महांतों ने किन समस्याओं को प्रमुक्ता से रखा, उन्हें जिले के मुख्या, D.M. और S.P. ने क्या कहा, किन विभागों के क्या देशा निर्देश दिये, आधि को विस्तार से जानने के लिए संबंदित खबर आई इंडिया चैनल पर देख सकते हैं। मिस्रिक तहसील में बैठक के बाद D.M. और S.P. का काफिला नविशार पहुचा, यहाँ पर स्री जगदंबा, राज, राज, श्री, प्राण, प्रतिस्था, महोच्सो कारिकरम में 22 फरवरी को C.M. योगी आधितनात के प्रस्तावित कारिकरम को देखते हुए इस थालिया निरच्छर किया गया। महली नगर के महला शक्तिनगर में मा कात्यानी मंदिर के प्राण पतिस्था समारों पर तीसरे दिन भी धार्मी का आयोजन चारी रहा। दॉक्टर सदानन्द आरिया, दिनेश मिशा, पिंटू, लौकुष शुकला, रामकी सोर मिशा और श्यामकी सोर दिछित मवजूद रहे। और अब खबरे जनपत लखीम पूर खीरी से। रालोद अध्यच रहे पूर्व केंद्रिय क्रिश मंत्री चौधरी अजीज सिंग की जन्म जैन्ती मनाए गई। इसे लेकर लखीम पूर के महला हासिम पूर में जिला अध्यच शिव प्रशाद दिवेदी के कैम्प कारियाले पर कारिक्रम आयजित किया गया। इस दौरान मौजूद लोगों ने चौधरी अजीज सिंग के चित्र पर पुष्प अर्पित कर उन्हें नमन किया। जिलादेज ने पूर्व पीम स्वर्गिय चौधरी चरण सिंग को भारत रत्म दिये जाने पर हर्श ब्यक्त किया। इस उसर पर डॉक्टर अन्राग सुकला, नाजी मली, संदीप पटवा, आशीश मिशा, गौरी संकर, सूरज कश्यप और अन्जुम खान माजूद रहे। लखिमपुर की निघासन अगर पंचायत के चेर्मेन बद्री प्रशाद मौरिया ने डिप्टी सीम क्रिशो प्रशाद मौरिया से सिष्टा चार भेट की। इस दोरान चेर्मेन ने नगर की विकास योजनाओ को डिप्टी सीम के सामने रखा और उनका सही योग मांगा। हीरा पुलिस ने बड़ी काम्यावी हाशिल की। पुलिस ने आटो अलेफ्टर गैंग के दो सदस्यों को गिरफतार को उनकी निसान देही पर दस मोटर साइकल बरामत की हैं। पुलिस के मताबिक या लोग बाइक चोरी करने के बाद उसकी नंबर प्लेट बदल कर भेज देते थे। इस टीम में थानादेज बिजेस मौरिया, एसाई संधी प्यादों तथा संजे सिंग, चंद मोहन त्यागी, अर्विंद कुमार, विकास कुमार और सोहित कुमार आद्यार अच्छी मौसूद रहें। लखिमपूर के जिला अस्पताल में दूरवीन से आपरेशन की सुविधा सुरू हो गई है। भारत और पडोसी देश नेपाल के बीच रोटी, बेटी का संबंध सद्यों से चला रहा है। अब इन संबंधों को प्रगाण करने के लिए नेपाल सीमा से सटे, यूपी के आठ जिलों में भारत नेपाल मैतरी महोत्सो का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में लखिमपूर का मैतरी महोत्सो 26 फरोरी को चंदन चौकी में आयोजित किया जाएगा। सोमार को इसे लेकर डियम महन भादू सिंग के अध्यस्ता में तैयारियों का आयोजन किया गया। और अब खबरे उत्तर प्रदेश से खबर नामे में प्रदेश की खबरों का सफ़र एक बड़ी खबर से शुरू करते हैं। यह खबर विश्व इस्तरवा भारत की बढ़ रही धाक को बताने वाली है। कतर की जेल में अगस्त 2022 से बंदी तथा जासूसी के आरों पे फासी के सजा पाए सभी आठ पूर्वन नो सैनिक रिहा होने के बाद अपने वतन भारत लौट चुके हैं। इनकी सकुसल रिहाई को मोधी सरकार की कूटनीदिक की जीत माना जा रहा है। यही वज़े है कि समय मोधी है तो मुम्किन है का जुमला सोचल मीडिया पर जबस दस्त ट्रेंड कर रहा है। आरेलडी प्रमुक जैन चौधी के एंडिये में जाने की खबरों के बीच राहूल गांधी की भारत जोडो निया यात्रा में किया गया बदलाओ सियासत की सुर्ख्या बन रहा है। कहा जारा पश्चमी यूपी के बदले समी करण को देखते हुए यात्रा पश्चमी यूपी ना जाकर कानपूर से हमीर पूर जासी होते हुए मद्ध पिदेश चली जाएगी। इसके लावा यूपी में स्यात्रा को 11 दिन रहने का कारिक्रम था जानकारी के मुताबिक इसे भी घटा कर 6 दिन कर दिया गया है राजनेतिक गल्यारों में चर्चा है कि क्या भाजपा ने राज्यसभा की 7 सीटों से लोकसभा की 80 सीटों का गड़ित साद लिया है इसकी वज़े भाजपा के OBC दाओं को बताया जा रहा है भाजपा ने इन 7 सीटों में से 4 पर OBC प्रत्यासी उतारे हैं इसे इसका OBC एजन्डे पर मजबूती से कदम बढ़ाना माना जा रहा है इसी के साथ नारिष शक्तिवंदन के वादे को पूरा करते हैं भाजपा ने दो महिला उमिद्वार उतार कर आधी आबादी को भी साधने का प्रयास किया है यूपी के सियासी गल्यारों में इन दिनों चर्चा हो रही कि क्या RLD के सपा से अलग होने के बाद कॉंग्रेस की 20 सीटों वाली डिमांड पूरी हो सकती है बताया जारा कॉंग्रेस की और से अखले शादों को इन 20 सीटों की सूची भेज दी गई है और इसका एलान राहूल गांधी की भारत जोडो नियायात्रा यूपी में पहुशने से पहले ही हो सकता है हलाकि यह इतना आसान नहीं है क्योंकि सपा ने कॉंग्रेस को 11 सीटों पर लड़ने का ओफर दे रखा है वैसे राजनीत के जानकार बता रहें कि आरेलडी के बाहर जाने का सीधा फाइदा कॉंग्रेस को मिल सकता है लगातार साथवी बार यूपी की कुंडा सीट से चुनाव जीत कर विधान सबा पहुशे रगुराज प्रताप सिंग और राजा भाईया अपने बेलाग अंदास के लिए जाने जाते हैं अक्सर या जब बोलते हैं तो उसे बहुत ध्यान से सुना जाता है इस बार भी यही हुआ दरसल शनिवार को विधान सवा में अखलेई शादों ने पाकिस्तानी शायर अल्लामा इकबाल का शेर पढ़ा तो राजा भाईया ने पलटकर ऐसा जवाब दिया कि अखलेई शादों को मानो साप सूंग गया राजा भाईया ने उनके अधूरा शेर पढ़ने पर आड़ो हाथों लेते वे कहा कि इसे अधूरा नहीं पूरा कही है बिहार विधान सभावे भारी हंगामा और शोसरावे के बीज भाजवा के एंडिये की नितीज सरकार ने विस्वासमत हासिल कर लिया कुल 243 सदस्यों में से 119 ने विस्वासमत के पच्च में मतदान किया जबकि पूर्म डिप्टी सियम तेजश्ची आदो सहीच समूचे विपच्च ने वोटिंग बाइकार्ट किया मतादे इस से पहले विहार विस्वासमत को लेकर दोनों और से खेला होने की बात कही जा रही थी हकीकत में चाहे भाजपा और उनका गठबंदन हो या फिर तेजश्ची आए उनका गठबंदन सभी अपने अपने विधायकों के पाला बदल को लेकर शचांकीत थे इसके लिए विधायकों को इधर उधर रखा जा रहा था कॉंग्रेस से निस्कासित कल की पीठा द्यूसर आचार प्रमोट कृष्णम के नेवते पर पीम नरेंद मोदी 19 तारिक को यूपी के संभल जिला इस्थित कल की धाम पहुँच सकते हैं कॉंग्रेस से निस्कासित होने के पहले से ही आचार के भाजपा में जानने की चर्चाएं सुरू हो चुकी थी अब आचार ने खुद ही सारा जीवन पीम मोदी को नहीं छोड़ने का एलान करके सारी चर्चाओं को विराम दे दिया है वैसे तो इन दिनों श्तादियों का मौसम चल रहा है लेकिन यूपी में इस समय एक शादी चर्चा का विसे बनी हुई है यूपी की तेज तर्राड डियस्पी श्रेष्ठा ठाकूर एक ठक के जासे में आकर उससे साधी कर बैठी अब जब पोल खुली तो डियस्पी की तहरीर पर उनके पूर्पती को गिरफतार कर जेल भिज़ दिया गया मामला कुछ हिस्तरे का है कि 2008 बैच की अधिकारी श्रेस्था ठाकूर इन दिनों गाजियाबाद के थाना भववन छित की सीयों है उसमें आरूपी ने खुद को IRS अफसर बताकर राची में तैनाती होना बताया था हलाकि इस जूट का खुलाशा शादी के दो साल बाद ही हो गया था कलाह बढ़ने पर तीन साल पहले DSP ने तलाक ले लिया था यह था आज का खबर नामा आप देखते रही आइंडिया मुझे दीजे इजाजत नमस्कार खबर नामा के प्रायोजर थे Mother's Pride Public School टिड़वा चिलॉला लखीमपूर पाइपास सीतापूर मिरास सिनेमास पहली मंजर पैंग्विन टार हर दोई रोट सीतापूर झाल पाइपास प्रायोजर पिलॉला लखीमपूर